से कहते आ रहे हैं कि सिर्फ वाहवाही लूटने के लिए भारतीय जनता पार्टी की सरकार आदिवासियों को मारने का लगातार मार रही है और आदिवासियों पे अत्याचार भारतीय जनता पार्टी सरकार में बढ़ा है। जिस तरह से उसूर में पूरे गांव के गांव के लोग पूरे गांव को उठाकर लाना और फर्जी नक्सली के नाम से उन्हें डराना, धमकाना और उन्हें जेल भेजना, बाकी लोग छोड़ देना, जेल भेजना, पूरी गांव इकट्ठा होकर गए थे कि गांव वाले और मिन्नतें कर रहे थे वहां पे। कई महिलाओं महिला तो रो रो के वहां बुरा हाल है, बच्चों का बुरा हाल है। आखिर इस आदिवासी मुख्यमंत्री के राज में आदिवासी क्यों अपने आप को इतना असुरक्षित महसूस कर रहा है, ये सोचने वाली बात है। अगर मुख्यमंत्री में थोड़ा सा भी मानवीयता है, थोड़ा सा भी इंसानियत है, तो इस तरह के मामलों को तत्काल बंद करना चाहिए और आदिवासियों पर अत्याचार नहीं होना चाहिए। इसलिए इस मामले की घटनाओं को लेकर प्रदेश Congress कमेटी ने गंभीरता से लिया है, जांच कमेटी बनाई है, जांच कमेटी जाएगी और गांव वालों से चर्चा करेंगे। रिपोर्ट आने के बाद निश्चित रूप से हम लोग विधानसभा मामला को उठाएंगे। पहला बैठक प्रदेश के सभी जिला अध्यक्षों के साथ होगी और दूसरी बैठक प्रदेश कार्यकारिणी की होगी, जहां पर आगामी हमारी कार्य योजनाओं को लेकर चर्चाएं करेंगे और संगठन की रणनीति, संगठन की मजबूती को लेकर और आने वाला समय में हम सरकार की विफलताओं को लेकर हम जनता तक उन मुद्दों को पहुंचाएं, इसके लिए हम लोग रणनीति के साथ हम लोग काम करने की आज रणनीति बनाएंगे। दूसरी चीज यह है कि नगरीय निकाय चुनाव को लेकर भी हमारी चर्चा होगी, लाभ होगा, क्योंकि आम जनता बिजली की आंख मिचौली से और बिजली बिल में बढ़ोतरी से लेकर परेशान है और लगातार महंगाई से लेकर परेशान है। सरकार का कानून व्यवस्था में कोई नियंत्रण है नहीं। मतलब पूरे प्रदेश की जनता भारतीय जनता पार्टी की सरकार से त्रस्त हो चुकी है, ये डबल इंजन की सरकार से त्रस्त हो चुकी है।
पिछले पाँच वर्षों में जो स्कूलों के हालात थे वो बद से बदतर स्थिति में हो गए। सरकार के मुख्यमंत्री और जो तत्कालीन जो वहाँ पर उस समय में उप मुख्यमंत्री थे उनके बीच में आपसी लड़ाई के चलते और उस समय जो शिक्षा मंत्री थे प्रेमसाय सिंह टेकाम जी, उनके आ, कारण से, क्योंकि वो उनको क्या कहते हैं आ, बाबा के गुट का माना जाता था, उसके कारण से उन, उस विभाग की अनदेखी की गई। लेकिन छत्तीसगढ़ के भारतीय जनता पार्टी की सरकार, विष्णुदेव साय की सरकार शिक्षा विभाग को प्रथम कहते श्रेणी में रखती है और उसकी चिंता करती है और शिक्षा व्यवस्था सुदृढ़ हो इसकी कोशिश करती है। बाईस तारीख से विधानसभा का मानसून सत्र प्रारंभ हो रहा है, पाँच दिनों तक ये मानसून सत्र चलेगा। लेकिन जिस तरीके से स्थिति है, पूरा विपक्ष विधानसभा और लोकसभा के जो करारी हार मिली है उससे वो बिल्कुल खामोश बैठा बैठा हुआ है, क्योंकि जनता ने उनका मुंह बंद करा दिया है, उनका बड़बोलापन खत्म हो गया है और भगवान उनको सहन शक्ति दे और विभिन्न विषयों पर उनको कहते हैं चिंतन करने का अवसर प्रदान करें। अब वो कितना मजबूत करेंगे संगठन को वो तो वो बता पाएंगे, लेकिन कुल मिलाकर ये है कि हार का ठिकरा किसके ऊपर फोड़ा जाए, इसके लिए वो व्यक्ति ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं।